हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। तो फ्रेंड्स, आज हम जो ऑर्गेनाइज़र बनाने वाले हैं, राउंड शेप में एक ऑर्गेनाइज़र बनाएँगे। तो ये वाला ऑर्गेनाइज़र की आज कटिंग और stitching आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा, वीडियो आपको काफ़ी पसंद भी आने वाला है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो, प्लीट्स डाल के मैंने इसको बनाया है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। तो इसकी कटिंग और stitching आज हम आ, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत ही आसान तरीका है बनाने में, कोई भी फैब्रिक आपके पास पड़ा हो आप ले सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये मेरे पास फैब्रिक पड़ा है, जो कि किसी भी सूट में से आपका कोई फैब्रिक बचा हो या कोई भी कपड़ा आपके पास पड़ा हो। तो सबसे पहले मुझे चार सर्कल चाहिए, तो मैं क्या करूँगी, लाइनिंग के लिए भी सेम फैब्रिक ही ले लूँगी। तो ये दो फैब्रिक मैं लेने वाली हूँ। ये देखिए मैंने फोर फोल्ड करके रखा है। अब हमने कोई प्लेट ले लेनी है, जितना भी बड़ा आपने बनाना है। तो ये मैं जो सर्कल बनाऊंगी नाइन बाई नाइन का बनेगा, पूरा नाइन इंच का ये सर्कल बनेगा। तो जहाँ पे मैंने निशान लगाया है, थोड़ा सा आधा इंच छोड़ के मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अभी मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ, थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए। ये देखिए थोड़ा थोड़ा आधा इंच। तो फोर पीसेस मैंने कट कर लिए हैं। आप चाहो तो लाइनिंग अलग कलर की भी लगा सकते हो, मेरे पास था कपड़ा तो मैंने ये वाला ही लगा लिया। अब आपने कोई भी राइस बैग, आटा बैग ले लेना है। तो मैंने राइस बैग का ये देखो सर्कल एक कट, दो सर्कल कट कर लिए हैं। अब सर्कल जो ही हमने ये बीच में लाइनिंग, सॉरी ऊपर मेन फैब्रिक, नीचे लाइनिंग और बीच में राइस बैग रखा है। अब इसको हमने पहले एक सिलाई लगा के थोड़ा सा बीच में से अटैच कर लेना है। अभी आप निशान लगाना चाहते हो तो निशान लगा के भी क्विल्टिंग कर सकते हो, लेकिन मैं इस पर ज़्यादा क्विल्टिंग नहीं करूँगी। दो सिलाइयाँ मैंने क्रॉस में लगा ली और बीच बीच में दो सिलाइयाँ और लगा ली। ये देखिए, तो ये दो सर्कल जो है हमने नाइन बाई नाइन के रेडी कर लिए हैं। अब जो गुलाई में हमने कपड़ा लगाना है उसके लिए देखो हमने नाप कैसे लेना है। एक जगह पे हमने निशान लगा लिया और ऐसे इंची टेप लेकर राउंड में पूरा नाप लेते हुए ये देखिए पूरा बराबर करके अच्छे से हमने इसका मेज़रमेंट लेना है। जितना भी ये आपका आएगा ना, तो ये देखिए कितना आया है, साढ़े उनतीस आया है। तो आप थोड़ा सा मार्जिन के लिए कपड़ा ले सकते हो, लेकिन आगे मैं बताऊंगी कि किस तरह से मैं इसको स्टिच करूंगी। साढ़े उनतीस आ रहा है ये। तो ये मैंने जो फैब्रिक लिया है इसकी हाइट मैंने साढ़े चार इंच ली है और लंबाई जो है आपने काफ़ी सारी लेनी है, क्योंकि हमने इस पर प्लेट्स डालने हैं। तो ये देखिए ऐसे एक एक करते हुए हमने पहले एक साइड पे प्लेट्स डाल लेने हैं। काफ़ी बड़ी सी पट्टी आपने लेनी है, क्योंकि जब आप प्लेट्स डालोगे ना तो ये छोटी होती जाएगी, तो पट्टी आपने काफ़ी बड़ी, बड़े साइज़ की ले लेनी है। तो एक साइड पे मैंने प्लेट्स डाली है। अब ये देखिए दूसरी साइड भी जिस साइड से आपको सीधा आ रहा हो ना हाथ, उस साइड से आपने ये देखिए प्लेट्स डाल लेना। तो जैसे भी आपको सीधा आए उसी हिसाब से आपने प्लेट्स डाल लेने। देखो जैसे एक साइड पे डाले थे, सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पे डालते हुए पूरी पट्टी को हमने कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, तो पट्टी कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ मैं। देखिए इस तरह से आएगी कुछ ये पट्टी जो है हमारी। तो ये देखिए पूरी पट्टी को मैंने रेडी कर लिया है। अब इसके बीच में भी राइस बैग डाल के और नीचे लाइनिंग लगा लूँगी। जैसे हमने दो राउंड शेप के जो सर्कल जो सॉरी सर्कल जो हमने रेडी किए थे, सेम इसी तरीके से हमने इसको भी रेडी कर लेना है। नीचे लाइनिंग, ये देखिए ऐसे। अब बीच में ना ये देखो ऐसे हमने इसका इतना सा थोड़ा सा मैंने इसको गैप कट कर लिया, गैप छोड़ा है, क्योंकि यहाँ पे हमने थोड़ा सा प्लेन कपड़ा लगाना है। ज़िप अटैच करेंगे ना तो पूरी ज़िप हमारी आगे तक हम नहीं खोलेंगे ज़िप को, इसलिए चार इंच चौड़ी पट्टी मैं इसके बीच में लगाऊँगी, वो आगे आप देखिएगा। तो यहाँ पे मैं इंटरलॉक कर लेती हूँ, ज़िप को उल्टा करके मैंने रखा है। तो ये देखिए मैंने इंटरलॉक कर लिया है। आप यहाँ पे कपड़े की पट्टी से फिनिश कर सकते हो, लेकिन मेरे पास इंटरलॉक की मशीन है तो मैं मोस्टली जो है इंटरलॉक ही कर लेती हूँ, लेकिन मैं आपको बताती भी हूँ कि आप कपड़े की पट्टी भी लगा सकते हो। अब हमने इसमें रनर डालना है तो दो रनर मैं डालूँगी, एक एक साइड से और एक दूसरी साइड से। दो रनर जो है मैं इसमें डालूँगी। आप चाहो तो एक भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने इसमें दो रनर डाले हैं। तो रनर मैंने डाल लिए हैं। अब ये एक देखो पट्टी है, लेकिन ये पूरी नहीं आ रही। मैं देख रही थी ना कि पूरी आ जाएगी, तो अलग पट्टी मैंने एक और रेडी कर ली है। इसमें भी बीच में जो है राइस बैग मैंने डाल लिया है और ऊपर नीचे लाइनिंग। ये देखो ऐसे बराबर यहाँ पे भी मैं इंटरलॉक कर लेती हूँ। और फ्रेंड्स मैंने आपको बताया ना, अगर आपके पास इंटरलॉक की मशीन नहीं है तो आप कपड़े की पट्टी से फिनिश कर सकते हो। ये देखिए अब दूसरी साइड से भी हम इसको जोड़ लेंगे और यहाँ पे भी मैं इंटरलॉक कर लूँगी। एक्स्ट्रा जिप को मैंने कट कर लिया है। अब देखिए हमने सर्कल को कैसे ऊपर से जोड़ना है। पहले मैं इस पर हैंडल लगा लेती हूँ। ये देखिए ऐसे निशान लगाते हुए ये देखिए हमने हैंडल लेना है, लेना है। यहाँ पे मैंने ढाई या तीन जितना भी आप निशान लगाना चाहते हो, ये देखो यहाँ तक, और इस साइड को ऐसे मोड़ते हुए यहीं तक हमने हैंडल को स्टिच करना है। सेम इसी तरीके से दूसरी साइड से भी मैं स्टिच कर लेती हूँ। तो हैंडल जो है मैंने तेरह इंच का लिया है।
ये देखिए, ऐसे हम हमारा हैंडल लग गया। अब यहाँ पे सेंटर करते हुए जिप वाली साइड पे भी निशान लगा लूँगी और सेम इसी तरीके तो इस तरह से आना चाहिए हमारा ये। ये देखो ऐसे नहीं, इस तरह से आना चाहिए। तो अभी इसका मैं सेंटर निकाल के इस साइड से भी और इस साइड से भी, तो सेंटर के साथ सेंटर मिलाते हुए इसको हमने राउंड में स्टिच कर लेना है। यहाँ पे मैं पिन लगा लेती हूँ और ये देखिए, ये सर्कल ऐसे पूरा गोलाई में हमने इसको स्टिच कर लेना है। तो देखिए एक साइड से मैंने स्टिच कर लिया है। अब ऊपर वाला जो सर्कल है सेम इसी तरीके से इसको भी स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पे आप, मैं आपको बताती हूँ ना, कपड़े की पट्टी लगाकर आप यहाँ से फिनिशिंग कर सकते हो। उरे पट्टी चाहिए आपको, सीधी पट्टी मत लगाइएगा गोलाई पे, नहीं तो बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं आएगी। ये देखो ऐसे उरे पट्टी लेते हुए आपने इसकी एक साइड से लगाते हुए दूसरी साइड को फोल्ड करके इसकी फिनिशिंग कर लेनी है। लेकिन मैं जो है इंटरलॉक ही करूँगी। ये देखिए, तो मैंने इंटरलॉक कर लिया है सारे में। ये देखो आपको दिख रहा है ना, मैंने सारे में इंटरलॉक कर लिया है क्योंकि मेरे पास इंटरलॉक की मशीन है। तो आपको पता है अगर आप मेरे वीडियोस देखते हो तो मैं मोस्टली जो है इंटरलॉक ही कर लेती हूँ। लेकिन कपड़े की पट्टी मैं आपको बोल देती हूँ, कई बार वीडियो में लगाती भी हूँ, कई बार बताया है मैंने आपको कपड़े की पट्टी लगाना भी, तो इसीलिए मैं इंटरलॉक कर लेती हूँ ना, क्योंकि इंटरलॉक से मुझे ठीक रहता है। और ये देखो ऊपर से अब ये जो बाहर को आ रहा है ना, इसको हमने क्या करना है, अंदर वाली साइड को मोड़ते हुए ऊपर से एक टॉप स्टिच लगाना है। तो ये जो मार्जिन हमारा बाहर को नहीं आना चाहिए, इसको हमने बाद में ये देखिए अंदर को करते हुए ऊपर से टॉप स्टिच लगाते हुए इसको हमने स्टिच कर देना है। <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम से मेरा ना गला ख़राब है तो अभी थोड़ा ठीक है, लेकिन जब भी मैं बात करने लगती हूँ मुझे खांसी आ जाती है। तो ये देखिए बन के हमारा ये रेडी हो गया। तो इसमें कुछ भी आप अपना सामान अपनी ज़रूरत के हिसाब से रख सकते हो, अपना मेकअप का सामान वगैरह या कुछ भी जो भी आपको लगे, जिस चीज़ के लिए भी आपको ज़रूरत हो, आप अपना सामान इसमें रख सकते हो। तो कहीं आप जा रहे हो तो आप मेकअप का सामान तो हमारा होता है लेडीज़ का कितना सारा, कई सारी चीज़ें होती हैं, तो काफ़ी बड़े साइज़ का ये बना है। तो अपना सामान जो है अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको बताया है। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। Okay friend.